अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने वाले हैं south Indian की स्पेशल idli samber Ki Recipe और ओरिजिनल रेसिपी हम आपसे शेयर करेंगे। वहाँ सुबह के नाश्ते में इसे बड़े शौक से बनाकर खाते हैं। तो चलिए आज हम भी इसे ट्राई करेंगे और साथ ही में आपसे भी शेयर करेंगे। तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इडली बनाने के लिए दाल ले लेंगे। यहाँ पर उड़द की दाल मैंने आधा कप ली है, इसे बीरी दाल भी कहते हैं। इसे हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। यहाँ पर अच्छे से दाल को वॉश कर लिया है और इसमें हम पानी डालेंगे और दाल को फूलने के लिए रख देंगे। इतने अच्छे से फूल जाए कि पीसने के बाद बिल्कुल हाथों में दानेदार पता ना चले। तो चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं दाल हमारा अच्छे से फूल चुका है। मैंने सुबह में इसे फूलने के लिए दिया था और शाम के वक्त इसे मैं चेक कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं दाल अच्छे से टूट रहा है, अच्छे से फूल चुके हैं। तो चलिए फटाफट हम दाल को पीस लेते हैं। दाल को अच्छे से पीसा है लेकिन थोड़ा बहुत इसमें दानेदार है, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दाल को मैंने दोबारा पानी डालकर अच्छे से पीस लिया है। बिल्कुल इसी टेक्सचर का होना चाहिए। और अब हम इसे उंगलियों से चेक कर लेंगे कि इसमें दानेदार है कि नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल चिकनाहट के साथ अच्छे से हमारा दाल पीस चुका है। इसे अब हम एक बाउल में निकाल लेंगे। सभी बैटर को मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। अब हम ले लेंगे सूजी। तो यहाँ पर चावल की सूजी है, एक हलवा बनाने के लिए सूजी आता है वो अलग होता है। ये स्पेशली इडली के लिए सूजी मार्केट में मिल जाती है। अगर आपको मार्केट में ना मिले तो ऑनलाइन बाई कर सकते हैं इडली सूजी कह के। तो चलिए यहाँ पर पूरे तीन कप भर के हम सूजी ले लेंगे। तो यहाँ पर मैं तीन कप भर के सूजी ले रही हूँ। आधा कप उड़द के दाल में तीन कप सूजी काफी है। और आप इस तरह से चेक करके देख सकते हैं सूजी बिल्कुल हलवा वाला नहीं है और ये बिल्कुल इडली के लिए ही सूजी आता है। आप चेक करके इसे इस्तेमाल कीजिएगा। और अब हम इस सूजी को अच्छे से धो लेंगे। तो यहाँ पर चावल की सूजी है और इसमें कुछ गंदगियां भी होती है, तो आप इसे वॉश करके ही यूज कीजिएगा। तो चावल जिस तरीके से हम धोते हैं दो से तीन पानी से, बस उसी तरीके से हम दो से तीन पानी से धो लेंगे। तो सूजी को हमने दो से तीन पानी से धो लिया, इसके अंदर से सारे डस्ट निकल चुके हैं। और अब हम हाथों से निचोड़ कर इसको एक अलग बर्तन में निकालेंगे। तो सभी सूजी को हाथों से निचोड़ निचोड़ कर मैंने एक बर्तन में निकाल लिया है। अब सूजी को हम हाथों से फैला लेंगे और इसमें हम पिसे हुए जो दाल है उसे शामिल कर लेंगे। तो सभी दाल के बैटर को मैंने सूजी में शामिल कर लिया है और अब दाल के बैटर को सूजी के साथ मिक्स कर लेंगे।
तो यहाँ पर हमने अच्छे से दाल के बैटर को सूजी के साथ मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं दाल में पानी डालकर अच्छे से पीस लेना है और सूजी को निचोड़कर बर्तन में शामिल करना है और इसमें एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है। अब हम कवर करके रात भर के लिए छोड़ देंगे ताकि इस बैटर में थोड़ी सी खटास आ जाए और इडली हमारा परफेक्ट तरीके से तैयार हो। अगर सर्दी का टाइम है तो आप इसे गर्म जगह पे 10 से 12 घंटा के लिए रखिए ताकि अच्छे से इसमें थोड़ी सी खटासपन आ जाए। और अगर गर्मी का मौसम है तो आपके जो बैटर है उसमें खटासपन आ जाएगा 6 से 7 घंटे के अंदर में ही। तो चलिए अब हम इसमें नमक ऐड कर लेंगे स्वाद अनुसार। तो यहाँ पे तकरीबन मैंने डेढ़ चम्मच नमक ऐड किया है और अब हम इसमें चुटकी भर मीठा सोडा ऐड करेंगे, बेकिंग सोडा। यहाँ पर बेकिंग पाउडर नहीं, बेकिंग सोडा ऐड कर लेना है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो नमक और सोडा को बिल्कुल बनाते वक्त यूज कीजिएगा। और आप देख सकते हैं इसमें एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, बस नमक और सोडा डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। और आप देख सकते हैं इसका लुक। और अब हम इसे मोल्ड में शामिल करेंगे, लेकिन उससे पहले हम सभी इडली की मोल्ड में तेल से ग्रीस कर लेंगे। तो इडली के सभी मोल्ड में इसी तरह से तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने तेल लगा लिया है। अब हम सभी बैटर को थोड़ा-थोड़ा करके शामिल करेंगे इडली के मोल्ड में। तो इसी तरीके से सभी मोल्ड में तेल लगाकर हम अच्छे से बैटर को शामिल कर लेंगे। तो यहाँ पर सभी बैटर को हमने इडली के मोल्ड में शामिल कर लिया है। अब हम इडली के कुकर को लेंगे और इसमें हम पानी डालेंगे। तो पानी आप देख सकते हैं कितना डालना है। अगर बड़े कुकर हैं तो उस हिसाब से डालिए या छोटे कुकर हैं तो उसके हिसाब से डालिए। जो पहला निशान है उससे थोड़ा सा कम हमने पानी लिया है और इसे बिल्कुल हमने खौला लिया है। अच्छे से उबाल आने के बाद हम सभी इडली के मोल्ड को डालना शुरू करेंगे। तो सभी इडली के मोल्ड को हमने कुकर में सेट कर लिया है और अब हम कवर करके 15 से 20 मिनट के लिए कुक करेंगे ढक के। ढकने के बाद 4 से 5 मिनट के लिए हाई फ्लेम रखेंगे। उसके बाद हम लो टू मीडियम फ्लेम पर स्टीम करेंगे और अच्छे से भाप से हमारा 15 से 20 मिनट में इडली बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए लीड को हम हटा लेते हैं और चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने टूथपिक लिया है, इसे हम चेक कर रहे हैं। तो अगर टूथपिक पे ना लग रहा हो, बैटर के निशान ना आ रहे हो, तो इसका मतलब हमारा जो इडली है वो रेडी हो चुका है। आप चाकू से भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर रेडी है और इसे हम एक एक करके निकाल लेंगे।
तो इडली बनकर तैयार है, इसे हम चम्मच के मदद से घुमाकर निकाल लेंगे और सभी इडली को हम इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। बहुत ही इजी तरीका है, आप नाश्ते में इसे बनाकर खाइएगा, बहुत ही शानदार लगेगा और हमें बहुत पसंद आया, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही स्पॉन्जी सॉफ्ट तैयार होता है, अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे तो सभी को पसंद आएंगे, क्योंकि ओरिजिनल रेसिपी दे रही हूँ। साउथ इंडियन वाले बिल्कुल इसी तरीके से बनाते हैं और बहुत ही टेस्टी बनता है। यकीन ना आए तो आप भी बनाकर ट्राई कीजिए। तो चलिए अब हम इडली के लिए सांभर को बनाएंगे। तो सांभर बनाने के लिए हमने एक कप के करीब अरहर के दाल को फूलने के लिए रख दिया था, तकरीबन आधा घंटा के लिए। दाल अच्छे से फूल चुका है, अब हम इसे शामिल कर लेंगे कुकर में। तो सभी दाल को मैंने कुकर में ऐड कर लिया है। अब हम इसके ऊपर हल्दी पाउडर शामिल करेंगे और साथ में नमक। तो हल्दी पाउडर मैंने आधी छोटी चम्मच ऐड किया है, आधी छोटी चम्मच नमक ऐड करेंगे और इसमें हम एक गिलास के करीब पानी शामिल कर लेंगे या तो डेढ़ गिलास के करीब। पानी इतना शामिल करना है कि कुकर के ढक्कन से बाहर ना आए सीटी लगने पे। तो कुकर के ढक्कन को लगा लेंगे, साथ ही में हम इसके ऊपर सीटी को लगा लेंगे और तीन से चार सीटी लगने देंगे ताकि दाल हमारा अच्छे से कुक हो जाए। तो चलिए यहाँ पर तीन से चार सीटी लग चुके हैं और अब हम फ्लेम को ऑफ कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दाल काफी अच्छे से गल चुके हैं। तो इतना ही हमें गला लेना है, इसे घोटना नहीं है, बस चम्मच से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दाल आप देख सकते हैं काफी अच्छे से गल चुका होगा, तो इस तरीके से अच्छे से मिक्स हो जाएगा चम्मच के हिला देने से ही। तो अब हम यहाँ पर सब्जियां ले लेंगे, अपने पसंद की सब्जी लेंगे, जैसे कि हमने यहाँ पर मोरिंगा यानी ड्रम स्टिक, इसे हम मूंगा भी बोलते हैं, और लौकी ले लिया है, बैगन ले लिया है, आलू ले लिया है और साथ में गाजर। और आप यहाँ पर अपने पसंद की भी सब्जियां ले सकते हैं, लेकिन रेस्टोरेंट में जाइएगा तो आपको मोरिंगा सांभर के ऊपर तैरते हुए दिखाई देगा, तो आप इसे जरूर डालिएगा। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही जायकेदार सांभर बनकर तैयार होता है। कढ़ाई को गर्म कर लिया है, इसमें हम आधा कप के करीब रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे, साथ ही हम शामिल करेंगे हींग और अब हम ऐड करेंगे जीरा आधी छोटी चम्मच, और जीरा के कड़कते ही हम इसमें ऐड करेंगे करी पत्ता। यहाँ पर मैंने फ्रेश करी पत्ता लिया है, अगर आपके पास सूखा हुआ भी करी पत्ता हो तो डाल सकते हैं। तो यहाँ पर अब हम ऐड करेंगे प्याज। प्याज को आप देख सकते हैं स्क्वायर शेप में कट किया है, थोड़े मोटे मोटे, जिस तरीके से सब्जी हमने कट किया है उसी तरीके से प्याज को भी कटिंग कर लिया था। तो बस अब हम प्याज को चला लेंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए चला लिया है। बस प्याज यहाँ पर सॉफ्ट हो जाए तब हम सब्जियां भी इसमें ऐड करेंगे।
तो प्याज सॉफ्ट हो चुका है, इसमें हम आलू ऐड कर लेंगे। साथ में जितनी सब्जियां मैंने ली है सभी को एक एक करके शामिल कर लेंगे। तो बैगन को अब हम ऐड कर लेते हैं, साथ में लौकी को शामिल कर लेते हैं और गाजर को भी ऐड कर लेंगे और मोरिंगा यानी हम मूंगा को भी शामिल कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सभी सब्जियों को ढाई ढाई सौ ग्राम के करीब लिया है। आलू मैंने एक लिया था और बाकी सभी को हमने ढाई ढाई सौ ग्राम के करीब लिया है। बस अच्छे से मिलाते हुए चला लिया है और साथ ही शामिल कर लेंगे इसमें टमाटर। तो टमाटर मैंने यहाँ पर तकरीबन दो से तीन लिया है। आप देख सकते हैं सभी के जो साइज हैं एक जैसे हैं, मोटे-मोटे शेप में कट किया हुआ है। अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें पाँच से छह हरी मिर्ची ऐड करेंगे। एक चम्मच भर के हम लाल मिर्चों का पाउडर ऐड करेंगे। एक चम्मच नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार। साथ में हम सांभर मसाला ऐड करेंगे। ये रेडीमेड सांभर मसाला है, आप चाहे तो घर पे बना के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर सांभर मसाला दो से तीन चम्मच के करीब लिया है। अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिला लेने के बाद हम इसमें ऐड कर लेंगे धनिया का पाउडर। तो सभी मसालों के साथ आप धनिया पाउडर को भी ऐड कर लीजिएगा, मैं भूल गई थी इसलिए अभी शामिल कर रही हूँ। तो एक चम्मच के करीब मैंने धनिया का पाउडर इस्तेमाल किया है और अच्छे से मिलाते हुए हम इसे कुक कर लेंगे। तकरीबन पाँच से छः मिनट तक अच्छे से मिक्स करते हुए इसे हमने कुक किया है। अब हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर ही आप जितना पानी का इस्तेमाल करना है उतना डालिएगा। जैसे आपको पतला बिल्कुल सांभर पसंद है तो उस हिसाब का पानी डालिएगा। मैं यहाँ पर पानी डाली हूँ कम से कम दो से ढाई ग्लास के करीब। और अब हम इसे कवर करके कुक होने देंगे तकरीबन छः से सात मिनट के लिए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी सब्जियां काफ़ी अच्छे से रेडी हो चुके हैं, अच्छे से गल चुके हैं। आपको मिक्स करते हुए हम दिखाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से हमारी सब्जियां गल चुके हैं। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे दाल को। तो दाल यहाँ पर थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो हमने दाल में पानी को मिक्स करके ऐड कर लिया है ताकि सांभर हमारा बिल्कुल भी गाढ़ा ना हो जाए, क्योंकि जैसे ये पक जाएगा और ये ठंडा होगा तो और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो आपको जितना पतला चाहिए उस हिसाब से पानी ऐड कर लीजिए और उसमें उबाल आने दीजिएगा ताकि अच्छे से हमारा सांभर रेडी हो। तो चलिए अब हम सांभर में खटासपन लाने के लिए इमली के पल्प को ऐड करेंगे। यहाँ पर इमली को हमने अच्छे से फूलने के लिए रख दिया था और उसके पल्प को निकाल कर इसमें शामिल कर लिया है। तकरीबन आधा कप के करीब हमने इमली के पल्प को ऐड किया है। तो चलिए सांभर में उबाल आ चुका है, सांभर हमारा रेडी है। तो इसमें बारीक कटी हुई धनिया पत्ती ऐड कर लिया है और अच्छे से मिला लिया है। फ्लेम को ऑफ कर लेंगे। अब सांभर में हम तड़का लगाएंगे। उसके लिए हमने तड़का पैन में तेल को गर्म कर लिया है। हींग ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच, साथ में एक छोटी चम्मच हम राई ऐड करेंगे और साथ ही में हम शामिल करेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा, करी पत्ता को शामिल करेंगे और साथ में हम लाल सूखी मिर्चों को ऐड करेंगे। आप अपने तीखा के हिसाब से मिर्चों को ऐड कर लीजिएगा। तो तड़का तैयार है, तड़का लगा लेते हैं।
तो बहुत ही शानदार सा हमारा सांभर बनकर तैयार हो चुका है। इसे आप इडली के साथ खाइएगा तो कहिएगा क्या ही लाजवाब नाश्ता तैयार हुआ है। तो चलिए इडली और सांभर को हम सर्व कर लेते हैं। ये साउथ इंडियन रेसिपी हमें तो बहुत पसंद है। अगर सांभर बच भी जाता है तो चावल के साथ खाने में बहुत ही लाजवाब लगता है, रोटी के साथ भी बहुत ही शानदार लगता है। तो चलिए आप देख सकते हैं यहाँ पर सांभर को भी हमने सर्व किया है। रेस्टोरेंट में आप खाना भूल जाएंगे जब आप इसे घर पे बनाएंगे। तो idli sambar आप इस तरीके से बनाइए कि खाने वाले बिना तारीफ के बगैर रहे नहीं। तो चलिए, और साथ में इसके मैंने रख दिया है दही। दही में थोड़ा सा हमने नमक और लाल सूखी मिर्ची को छिड़क दिया है। इसे भी मैंने इडली के ऊपर डाल दिया है और साथ में सांभर। और आप इसे जब खाएंगे तो बहुत ही शानदार लगेगा, बहुत ही टेस्टी। आप खा के कहेंगे वाह क्या लाजवाब नाश्ता बना हुआ है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की साउथ इंडियन की शानदार सी idli sambar की रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिए। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।